AI MIM 77 असवदिन ओवैसी ने वकफ संशोधन विधे 2020 के नंदा की सम pergunta और मुसलिम संथानों को कमजोर करने का आरूप लगाया AI MIM 77 असवदिन ओवैसी ने वकफ संशोधन विधे 2020 के मुझगा अरूप दोविधे 2020 होड़ विरोध कि यह ने स्व Bill 팩 के प्रस्थित होनी और शक्ति के प्रथक करण को कमजोर करता है और वैसे का आरोप है कि विध्यक का उद्देश हिंदत्व संगठनों द्वारा दावा किये गए मस्जिदों और दर्गाहों को जब्त करना है और यह वकफ बोर्ड को प्रभावी ढंग से खतम करता है उन्होंने विध्यक को 22 के तहट इस स्पीकर को हमने एक नोटिस भिजाया था कि हम इस बिल के इंट्रोडक्शन के खिलाफ है राइट और हमारा मानना यह है कि यह जो बिल है आर्टिकल 14, 15 और 25 का इसके प्रिंस्पल्स का वाइलेशन करता है यह बिल बेसिक स्ट्रक्चर जो सम्मीधान का उसका और खास उसे जुडिशल इंडिपेंडेंस का और सेपरेशन आफ पावर्स का वाइलेशन करता है अब इसमें सबसे एहम बात यह है कि जो वख बाई यूजर का सेक्शन त्री आर आई है उसको यह कह रहे हैं कि वख बाई यूजर को हम निकाल देंगे कैसा निकालेंगे क्यों निकालेंगे आप आप इसे निकालेंगे ताके आप जितने मस्जिदों पर आर एसेस का दावा है वो चीनना चाहरे आप जितने दरगाओं पर राइट विंग हिंदुत्व आरगनेशन का दावा है जिसा अपने मुंबाई में हाजी मलंग की दरगा है चीनना चाहरे वक्फ बाई यूजर का आप निकाल कर बोल रहे हैं कि डॉक्मेंटेशन लेकाँ पर चार सो साल का डॉक्मेंटेशन रिमिन साथ नहीं निकलेगा तो क्या करेंगे आप दे देंगे क्या चेंज कर देंगे ये एक सबसे बड़ा डेंजरस जो इसमें सक्षन है दूसरा उसमें वक्फ अलावलाद का क्लास फूर का है देखिए भारत में जो खानून है ना वो किसी को रोकता नहीं है कि वो अपनी प्रापर्टी को विल के जरीए डिस्पोस करे या किसी को गिफ दे तो वो ही कोई मुसल्मान अगर अपनी ओलाद के लिए वफ कर रहा है तो इनके पेड़ दरत क्यूं हो रहा है हिंदू एंड़मेंट बोर्ट में इजाज़त है इसकी सब जगा दूसरे गुर्दवारा परबसन कमीटी में इजाज़त है तो मुसल्मानों के वगवर्ड में क्यूं नहीं होगा पांच भी बात ये है कि इसमें आप ये कह रहे हैं कि मुसल्मान जो पांच साल उसके होगे इसलाम खुबल करके तब ही वफ करेगा ये फ्रीडम ऑफ रिलिजिन का ग्रेव वाइलेशन है अच्छा दूसरे रिलिजिन को मानने वालों के लिसा खानून है नहीं है और आप कौन होते हैं बताय करने वाले मुसल्मान हुआ नहीं हुआ पांच साल उसको रुकना चाहिए तब ही जाकर मानि आप वेट करेंगे और ये और एक उसमें जो बात जो अबजिक्शनिबल है वो ये है कि अगर कोई सेक्शन सिक्ष्टी वन में आपने डीम को बहुत पावर्स दे दिये अब डीम को फैसला करता है वागबोट के खिलाफ में तुछे ट्राइबूनल जाना है अब ट्राइबूनल पहले क्या था एक जच था डिस्टिक जच सीनियर सीजिया पाणे और दो लोग थे आप कह रहे हैं कि ट्राइबूनल में दो लोग होंगे डिटार्इट डिस्टिक जच और एक आफिसर होगा क्या होगा वो जॉइन सेकेटरी राइंग का कोई जॉइन सेकेटर राइंग का आफिसर बैट कर डिटार्इट कलेक्टर के खिलाफ और देगा तो ये खुद अचा और एक बात कलेक्टर कैसे जजज बनेगा फैसला भी होई करेगा जजज भी होई करेगा ये प्रिंस्टिक नाशल जिस्टिस के खिलाफ है तो इसमें कई सेक्शन्स हैं जो खतरनाक है कई जो वखबोट के फैवर में नहीं है वखबोट को खतम करना चाहते है सब दलील जूटी है एक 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 वो जो बोल रहा है ना वो गाउन डिकलियर कौन किया वो बताएं देश को वो गाउन डिकलियर अगर हुआ है तो वखबोट बोलने पर नहीं हुआ है इसलिए हुआ है कि सर्वे कमिशनर की रिपोर्ट आई उसके बाद गजीट इशू हुआ और गजीट के लिए एक साल का टाइम मुसल्मानों के लिए नौन मुसलिम के लिए कभी भी टाइम है आप उसको अब्जेक करिये ना हैदराबाद में भी सेके प्रॉपर्टीस थे जिन को गजीट के बाद भी कोट ने ओरूल किया आप मिसाले दे रहे हैं सुनेरी बाग की मजजिद का अगर डॉक्यमेंटेशन लॉग कहां से लेंगे बताईए मेरे पास तो मंतर शंतर नहीं है के 200 साल पुराने के मरने वालों के रूहों को बिलाकर मंतरी जी के बाद लिजाओं कि देखो ये रूह है और एक कहरे ही के वफ है ये क्या बात कर रहे हैं तो ये ये लिजिसलेशन नहीं है वफ को बुल्डोस करके खतम करने का मुसल्मान अज़ाओं लूटने का है